हेलो ऑल, गुड मॉर्निंग। आप सब लोगों का स्वागत है civilstap himachal पे। तो आज हम हम लोग देखेंगे कि सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल को अलग-अलग न्यूज़पेपर्स में हम लोगों को कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखने को मिली। तो देखिए, जो पहली न्यूज़ रिलेटेड है ये नक्सलाइट एनकाउंटर से रिलेटेड है, जहां पे हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के द्वारा 29 नक्सलाइट को मार गिराया है। ये न्यूज़ इन जनरल आप सब लोगों को पता होना चाहिए, लेकिन जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से हमारे लिए रेलेवेंट है वो दो चीज़ें आप लोगों ने यहाँ पे ध्यान रखनी है। सबसे पहली चीज़ आपने ध्यान रखनी है कि कहाँ पे एनकाउंटर हुआ, तो ये बेसिकली कांकेर डिस्ट्रिक्ट है छत्तीसगढ़ के अंदर, वहाँ पे ये एनकाउंटर हमें होता हुआ देखने को मिला। और उसके साथ साथ दूसरी चीज़ जो आपने ध्यान रखनी है वो है हपातोला फॉरेस्ट। क्लियर? तो हपातोला फॉरेस्ट जो है, जो कि बिना गुंडा और कोरोनार के बीच में है, वहाँ पे दोपहर को दो बजे के आसपास जो है ये एनकाउंटर हमें होता हुआ देखने को मिला। तो देखिए, दो चीज़ें यहाँ से प्रीलिम्स एग्जाम के अंदर जो वो पूछी जा सकती है, और इन जनरल भी आप लोगों को हमारे देश के अंदर क्या हो रहा है, किस तरह से जो नक्सलाइट है उसको न्यूट्रलाइज किया जा रहा है, उससे संबंधित ये जानकारी न्यूज़ जो है वो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। दूसरी न्यूज़ के ऊपर हम लोग मूव करते हैं। सेकंड न्यूज़ जो वो काफ़ी ज़्यादा रेलेवेंट है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और ये बेसिकली जो वो बायोलॉजिकल वॉरफेयर एक्टिविटी से रिलेटेड है, जहाँ पे यूएसए के द्वारा चाइना को एक्यूज़ किया गया है। हालांकि यूएसए के पास कोई बहुत ज़्यादा सब्सटेंशियल एविडेंसेस नहीं है जहाँ पे वो कह सकता है कि आज भी जो चाइना है वो बायोलॉजिकल वॉरफेयर एक्टिविटीज़ जो चाइना ने नाइनटीन फिफ्टीज़ में शुरू की थी उसको अभी भी चाइना जो वो कंटिन्यू कर रहा है, स्ट्रेंथन कर रहा है। लेकिन फिर भी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के द्वारा जो है वो ये वाली स्टेटमेंट एक रिपोर्ट के अंदर जो हम लोगों को देखने को मिल रही है, जहां पे आज भी चाइना जो है वो बायोलॉजिकल वॉरफेयर के लिए अलग-अलग तरह के जो टॉक्सिन्स हैं फॉर मिलिट्री पर्पसेस उनको डेवलप कर रहा है, जिनमें ये कहा गया है कि चाइना जो है उसने ऑलरेडी रेसिन, बोटुलिनियम टॉक्सिन और उसके साथ साथ एंथ्रेक्स, कॉलरा, प्लेग, ट्यूलरमिया, क्लियर, इनके जो बायोलॉजिकल वेपन्स हैं उनको डेवलप कर लिया। बायोलॉजिकल वेपन्स में बेसिकली क्या रहता है कि किसी भी तरह के जो डिजीज़ कॉजिंग एजेंट्स हैं उनको डेवलप किया जाता है और दूसरे देश या अपने जो एनिमीज हैं उनके ऊपर छोड़ा जाता है। तो चाइना के ऊपर इल्ज़ाम लगते रहे हैं कि नाइनटीन फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ में चाइना के द्वारा जो है वो मिलिट्री पर्पज़ के लिए बहुत सारे जो वॉल बायोलॉजिकल वेपन्स हैं उनको डेवलप किया गया। हालांकि बायोलॉजिकल वेपन्स जो हैं उनको ख़त्म करने के लिए एक कन्वेंशन जो है उसको ऑर्गेनाइज किया गया, जो थी आपकी biological warfare convention, that is B W C, और 1984 में जो वो चाइना इसका मेंबर बना। तो जैसे ही चाइना इसका मेंबर बना तो इसका सीधा सीधा मतलब क्या है कि जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टॉक पाइल्स अगर चाइना के पास हैं, हालांकि चाइना ने कभी एक्नॉलेज नहीं किया कि उनके पास हैं, लेकिन अगर किसी भी देश के पास ऑलरेडी वॉरफेयर स्टॉक पाइल है तो उसको वो ख़त्म करेगी और किसी भी तरह का जो नया वॉरफेयर है या नया जो बायोलॉजिकल वेपन है उसको डेवलप नहीं करेगी। हालांकि जैसे मैंने आपको बताया कि अभी किसी भी तरह का जो बहुत स्ट्रॉन्ग एविडेंस जो वो यूएसए के पास नहीं है, लेकिन वहाँ से उनकी रिपोर्ट जो हमें पब्लिश होती हुई देखने को मिली। तो यहाँ पे आप लोगों के लिए दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती है, किस देश को एक्यूज़ किया गया, हालांकि इतना ज़्यादा रेलिवेंट नहीं है। यहाँ पे जो हमारे लिए काम की चीज़ है that is biological warfare convention. तो सबसे पहले जो अब आप लोगों को पता होना चाहिए कि जब हम लोग बायोटेररिज्म की बात करते हैं तो उसमें तीन कैटेगरीज में उसको विभाजित किया जाता है। सबसे पहले कैटेगरी ए आ जाती है जिनको हाई प्रायोरिटी एजेंट्स कहते हैं, जिसमें एंथ्रैक्स है, इबोला वायरस है। उसके बाद कैटेगरी बी आ जाएगी जो मॉडरेट प्रायोरिटी एजेंट्स है। उसके बाद जो वो कैटेगरी सी आ जाएगी जो लो प्रायोरिटी एजेंट्स है। क्लियर? अब हम लोग बात करते हैं जो हमारी Biological and toxin weapon convention है दैट इज़ 1972। तो 1972 में स्पेसिफिक कन्वेंशन को जो वो साइन किया गया था। 1975 में ये कन्वेंशन जो हमें इंप्लीमेंट होती हुई देखने को मिली। 2019 तक की अगर हम लोग बात करेंगे तो 109 देश जो हैं उनके द्वारा इस ट्रीटी को साइन कर दिया गया है। और अगर हम लोग अपने देश यानी कि इंडिया की बात करेंगे तो हिंदुस्तान के द्वारा जो इस ट्रीटी को 2015 में साइन किया गया। अभी हम लोगों ने देखा कि चाइना के द्वारा इस ट्रीटी को या इस कन्वेंशन को जो वो 1984 में साइन किया गया था। तो आप लोगों के पास एक छोटी सी जानकारी जो है वो होनी चाहिए, क्लियर। तो करंट अफेयर के साथ कभी कभी हम लोगों को इस तरह से जो रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है उनके ऊपर भी हम लोगों ने अपना ध्यान जो है वो केंद्रित करना रहता है। नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम मूव करते हैं। देखिए ये तीन या दिन पहले जो है जब ये न्यूज़ आई थी तब भी काफ़ी अच्छा इसको एक्सप्लेन किया गया था। इंडियन एक्सप्रेस में उसको थोड़ा सा और डिटेलिंग में जो वो एक्सप्लेन किया गया है, जहाँ पे Israel's weapon that thwarted Iran attack. तो जैसे हम लोगों ने देखा था कि ईरान का जो ईरान का सॉरी इसराइल का जो डिफेंस सिस्टम है उसमें मल्टीपल लेयर्स हम लोगों को देखने को मिलती हैं, जो हर तरह की मिसाइल है, चाहे वो शॉर्ट रेंज मिसाइल है, चाहे वो मिडल रेंज मिसाइल है, चाहे वो लॉन्ग रेंज मिसाइल है, चाहे वो बैलिस्टिक मिसाइल है, चाहे वो हेलीकॉप्टर्स हैं, चाहे वो जेट हैं, क्लियर, हर तरह से जो है, चाहे वो ड्रोन्स हैं, किसी भी तरह के एरियल व्हीकल्स हैं, वो इसराइल की बाउंड्री के अंदर जो है वो एंटर नहीं कर सकते हैं, या अगर करने के लिए उनको काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ेगी। यही कारण है अभी ईरान के द्वारा जो इसराइल के ऊपर अटैक किया गया, इतने सारे रॉकेट्स दागे गए, उनमें 99% जो रॉकेट्स और मिसाइल्स थी उनको डिफ्यूज़ कर दिया गया, क्लियर। तो यहाँ पे इनका जो पूरे का पूरा सिस्टम है, टेक सिस्टम है, इसको जो है वो यहाँ पे हाईलाइट किया गया है। हालांकि पुराने जो न्यूज़पेपर्स थे उनमें भी ऑलरेडी कवर हो चुका है, लेकिन थोड़ा सा अगर आप और ज़्यादा डिटेलिंग में जाना चाहते हो या एक बार जो आपने पढ़ा है उसको रिवाइज करना चाहते हो तो ये स्पेसिफिक आर्टिकल जो आप लोगों के लिए रेलिवेंट रहेगा, क्लियर। जहाँ पे प्रॉपरली ये बताया गया है कि किस तरह से जो है वो अलग अलग तरह की जो सिस्टम है, जैसे डेविड स्लिंग है, डेविड स्लिंग जो है वो basically ballistic and cruise missiles and long range rockets जो हैं उनके लिए इसको जो है वो बिल्ड किया गया है। उसके साथ साथ जो वो स्पाइडर है, क्लियर, इसके साथ बाद जो है वो आपका एरो है, तो एरो के भी अलग अलग सिस्टम जो है वो हमें देखने को मिलते हैं, क्लियर। तो यहाँ पे बेसिकली जो है वो किस किस कितने कितने किलोमीटर की रेंज के किस किस तरह का जो नेचर है, जैसे आयरन डोम है, आयरन डोम का जो काम है वो बेसिकली जो बिल्कुल शॉर्ट रेंज मिसाइल्स हैं उनको डिफ्यूज़ करना जो वो जो आयरन डोम है उसका काम रहता है। तो ये डेविड स्लिंग, स्पाइडर, एरो, इनके बारे में जो वो बेसिक जानकारी जो है वो आप लोगों के पास यहाँ पे होनी चाहिए। जैसे एरो जो वो 2400 किलोमीटर तक की जो मिसाइल्स हैं उनको हैंडल कर सकता है। डेविड स्लिंग जो है वो 40 से 300 के बीच में, स्पाइडर जो है वो लेस देन 100 किलोमीटर की या 100 किलोमीटर तक की जो मिसाइल्स हैं उनको टैकल कर सकता है। आयरन डोम जो है वो भी 100 किलोमीटर तक की जो मिसाइल्स हैं उनको टैकल कर सकता है। तो इस तरह से अलग अलग सिस्टम है। तो जैसे फॉर एग्जांपल जैसे डेविड स्लिंग की हम बात करें तो जैसे मीडियम रेंज सिस्टम आ जाएगा ये, क्लियर, इसकी 300 किलोमीटर तक की रेंज है। एरो की अगर हम लोग बात करेंगे तो एरो जो है वो बेसिकली यूएसए के साथ मिलके इनके द्वारा जो है वो डेवलप किया गया है। ये लॉन्ग रेंज मिसाइल्स के लिए है, क्लियर। आयरन डोम जो है वो शॉर्ट टर्म मिसाइल्स के लिए। तो इस पूरे का पूरा जो जानकारी यानी कि प्रॉपर जो ईरान का डिफेंस सिस्टम है, इसराइल का डिफेंस सिस्टम है, बार बार मेरे मुंह से ईरान निकल रहा है, इसराइल का जो डिफेंस सिस्टम है उसका पूरा का पूरा जिक्र जो है वो स्पेसिफिक आर्टिकल में किया गया है। तो आप लोग जब इसको एक बार फिर से पढ़ सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल, ये मेरा पर्सनली आप लोगों को आज सजेशन है।
देखिए बाकी जब आप लोग एग्ज़ाम की प्रिपरेशन की शुरुआत करते हैं तो बड़ा मुश्किल होता है कभी कभी। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमारे द्वारा भी आपको पंद्रह बीस पेजेस बोले जा रहे हैं पढ़ने के लिए, क्लियर, तो डिफ़िकल्ट होता है। लेकिन जहाँ पे कुछ ऐसे आर्टिकल्स होते हैं जिनको मैं स्पेशल फोकस करके कहता हूँ कि इसको ज़रूर पढ़िए, तो ये उन्हीं में से एक आर्टिकल है। आज दो आर्टिकल्स ऐसे ज़रूर हैं, जैसे पिछला आर्टिकल था तो पहले अगर आपने अखबार पढ़ी होगी तो आप लोगों को शायद बेसिक आइडिया होगा, तो नहीं भी पढ़ोगे तब भी चल जाएगा। ये आर्टिकल जो है वो काफ़ी अच्छा आर्टिकल लिखा गया है और इस आर्टिकल को जो है आप ये पूरे का पूरा जो ईवीएम का पूरा हिस्ट्री है, ठीक है जी, वो प्रॉपर जो ईवीएम की हिस्ट्री है उसके ऊपर ही आर्टिकल है। तो बड़ी बार हम लोगों के पास जो है वो कभी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन प्रीलिम्स में भी काम आता है और उसके साथ साथ जो प्रेजेंटली ईवीएम के ऊपर कंट्रोवर्सी चल रही है उसको भी इस आर्टिकल में बहुत अच्छी तरह से जो वो हाईलाइट किया गया है। क्लियर। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जो है वो पूरा हिस्ट्री आप लोगों को समझाया गया है कि किस तरह से जो सबसे पहले जब 1952 और 1957 में इलेक्शंस हुए थे, देखिए होपफुली आप में से काफ़ी कम लोगों को ये चीज़ पता होगी, जब 1952 और 57 में इलेक्शंस हुए थे तो उस टाइम पे क्या रहता था कि जैसे मान लीजिए आप जो वो पोलिंग बूथ में वोट डालने जा रहे हो तो उस टाइम पे अलग अलग कैंडिडेट के जो बॉक्सेज है वो अलग अलग रखे जाते थे। जैसे मान लीजिए मिस्टर ए का है, ये मिस्टर बी का है, ये मिस्टर सी का है। कोई भी एक इंडिविजुअल वोट डालने गया तो उसने अगर ए को डालना है तो वो खाली वोट डाल देगा ए को, अगर उसने दूसरे ने बी को डालना है तो वो ब्लैंक वोट बी को डाल देगा। तो मतलब वहीं पे ही उन बॉक्सेस के जरिए पता चल जाता था कि ए को कितने मिला, बी को कितना मिला, सी को कितना मिला। लेकिन इससे थोड़ा सा सीक्रेसी जो है वो हैम्पर हो रही थी। तो यही कारण है इन्होंने क्या किया कि 1962 में, यानी कि जब तीसरी बार इलेक्शन हुए तो फिर एक ही बॉक्स रखा गया और कोई भी जाएगा तो वो अपने अपने कैंडिडेट्स को, यानी कि बैलेट पेपर में option A, option B, option C, D, तो आप में से कोई भी किसी को भी टिक करेगा तो हर एक जो है वो एक ही बॉक्स के अंदर जो वो जाना शुरू हो गया। तो पूरा जो है ना इलेक्शन सिस्टम का पूरा प्रोसेस है वो समझाया गया और किस तरह से जो ईवीएम है उनको 1982 में केरला की जो लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन थे वहाँ पे उसको इंट्रोड्यूस किया गया। 2014 में, 2004 में पहली बार जनरल इलेक्शंस हुए लोकसभा के, जहाँ पे सारे के सारे जो 543 सीट्स हैं वहाँ पे जो है वो बेसिकली जो ईवीएम है इसको यूज़ किया गया। क्लियर। लेकिन ईवीएम के ऊपर जो वो थोड़ा सा इल्ज़ाम ये लग रहा है कि ईवीएम जो वो हैक हो सकती है। क्लियर। हालांकि इलेक्शन कमीशन जो इस चीज़ को हमेशा रिफ्यूट करता रहा है। अब देखिए यहाँ पे आप लोगों को इंटरनेशनल कन्वेंशन, इंटरनेशनल प्रैक्टिस भी देखने को मिलेगा। यानी कि जैसे अगर हम लोग यूएसए की बात करें, इंग्लैंड की बात करें, फ्रांस की बात करें, तो उन्होंने कुछ टाइम के लिए ईवीएम को यूज़ किया था, लेकिन बाद में उन्होंने जब उसको कॉल्ड ऑफ कर दिया। क्लियर। तो काफ़ी देश जो है वो अभी भी ईवीएम को जो वो यूज़ नहीं कर रहे हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे क्या है कि ईवीएम का बेनिफिट क्या है कि किस तरह से इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन हमारी है, उसमें एक बिल एक सौ करोड़ के आसपास, एक बिलियन के आसपास जो है वो हमारा टोटल वोटिंग के आसपास का नंबर बनेगा। तो इतने ज़्यादा लोग अगर वोटिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो वहाँ पे काउंटिंग करना जो बहुत ज़्यादा टीडियस टास्क हो जाएगा। क्लियर। उसके साथ साथ पेपर यानी कि एनवायरनमेंट के लिए भी सही है क्योंकि बहुत ज़्यादा पेपर जो वो प्रोड्यूस नहीं करने पड़ रहे हैं। तो बेसिकली इसकी क्या रेलेवेंस है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, वो हम लोगों को स्पेसिफिक जो पूरा पैराग्राफ है इसके अंदर देखने को मिल रहा है। क्लियर। उसके साथ साथ क्या इसका सोल्यूशन हो सकता है, क्या इसका वे फॉरवर्ड हो सकता है, जो ईवीएम के ऊपर इल्ज़ाम लग रहा है कि ईवीएम के द्वारा जो है या ईवीएम जो है उनकी हैकिंग हो सकती है। तो इस आर्टिकल को आप लोग ज़रूर एक बार रीड करिएगा, ईवीएम के परस्पेक्टिव से बहुत अच्छा आर्टिकल जो आपको ये देखने को मिल रहा है।
नेक्स्ट आर्टिकल स्पेस टूरिज्म से रिलेटेड है, बड़ा कम रहता है कि इसके ऊपर हमें आर्टिकल देखने को मिले। हालांकि फ्यूचर में स्पेस टूरिज्म जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होने वाला है, तो उसी तर्ज के ऊपर जो वो एक आर्टिकल लिखा गया है। हालांकि एक आर्टिकल जो है ये रिलेटेड है, इंडिया के ओरिजिन के हैं गोपी थोताकुरा, तो वो basically Blue Origin, Blue Origin जो है जो अमेजॉन के फाउंडर थे जेफ बेजोस, उनके द्वारा फाउंड किया गया था, उनका एक मिशन जा रहा है, उसमें ये पहले पर्सन हो जाएंगे इंडियन ओरिजिन के जो उसके उस मिशन के अंदर बैठ के जाएंगे। क्लियर। तो यहाँ पे प्रॉपरली जो है वो क्या इस टाइम पे इसकी एस्टिमेटेड मार्केट है, eight forty, eight point two eight million dollar का मार्केट है, और there is a possibility that up to या इन 2032 ये आप लोगों को twenty seven thousand eight hundred sixty one million dollar की मार्केट जो है वो बनती हुई देखने को मिलेगी। यहाँ पे व्हाट इज स्पेस टूरिज्म, तो स्पेस टूरिज्म का मतलब क्या है कि जहाँ पे आप सारे के सारे लोग जो वो स्पेस में जाओगे, ठीक है जी, घूमने फिरने के लिए, जहाँ पे कुछ जगहों पे सिर्फ कुछ मिनट्स के लिए रहोगे, कुछ जगहों पे कुछ डेज़ के लिए रहोगे। क्लियर। तो प्रॉपर स्पेस टूरिज्म जो है वो एक फ्यूचर हो सकता है। साथ में चैलेंजेस भी हैं, चाहे वो फाइनेंशियल चैलेंज है क्योंकि मिलियन डॉलर से ज़्यादा खर्चा जो है वो लोगों को आ रहा है स्पेसिफिक टाइम पे अगर उन्होंने स्पेस में जाना है। उसके साथ साथ जो वो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम एक और भी है कि वहाँ पे स्पेस डेब्रिस जो वो इकट्ठा हो सकता है, स्पेस के अंदर जो वो पॉल्यूशन हो सकता है कि अगर बड़े सारे रॉकेट जो वो स्पेस टूरिज्म के नाम पे हम लोगों को स्पेस के अंदर जाते हुए देखने को मिलेंगे। क्लियर। तो थोड़ा सा जो है वो आप लोग इस आर्टिकल को रीड करिए, बहुत ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं है, लेकिन हाँ जितना आप लोगों के लिए इस टाइम पे जानने के लिए रेलेवेंट है, सही है। फ्यूचर में आप लोग देखोगे कि जैसे ही जाएगा इनका मिशन तो और ज़्यादा आर्टिकल जो आप लोगों को देखने को मिलेंगे, लेकिन अभी बेसिक आइडिया जो आप लोग इस स्पेसिफिक आर्टिकल से बिल्ड कर सकते हो। नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो आपकी इंपोर्टेड इन्फ्लेशन से रिलेटेड है, जहां पे बताया गया है कि किस तरीके से जो इंपोर्ट है वो इंक्रीज कर सकता है गुड्स एंड सर्विसेज की कॉस्ट। तो इंपोर्टेड इन्फ्लेशन बेसिकली ये रहती है कि जब हम लोग बाहर से चीज़ों को मंगवा रहे होते हैं, अगर वो चीज़ों की कॉस्ट जो है वो इंक्रीज होगी तो ऑब्वियस ही बात है हमारे यहाँ पे उन चीज़ों से बनने वाला जो गुड्स हैं उनकी भी फाइनल कॉस्ट में हम लोगों को इजाफा देखने को मिलेगा। तो जब आप लोगों की इन्फ्लेशन जो है वो इम्पोर्ट के कारण इंक्रीज हो जाती है तो उसको जब हम लोग इंपोर्टेड इन्फ्लेशन कह देते हैं। इसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर ये भी रहता है कि जैसे रुपी जैसे जैसे डेप्रिशिएट होगा तो हमारे जो लोग हैं उनको ज़्यादा पैसा जो है वो पे करना पड़ेगा। क्लियर। तो वो भी इंपोर्टेड इन्फ्लेशन के अंदर आ सकता है। तो यहाँ पे पूरे का पूरा जो रीजंस है वो दिए, वही दिए गए हैं कि क्या क्या पूरी सिचुएशंस हो सकती हैं। क्लियर। नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग चलेंगे। देखिए ये दूसरा आर्टिकल है, ये भी बहुत बड़ी आर्टिकल है, एस वाई कुरैशी जी के द्वारा लिखा गया है, जो पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर रह चुके हैं। तो बहुत बड़ी आर्टिकल है, मूविंग पास्ट बॉन्ड्स। तो बेसिकली अभी जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो इलेक्टोरल बॉन्ड को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया गया, उसके साथ साथ हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट था इसको इनडायरेक्टली जो वो क्रिटिसाइज किया। क्लियर। तो इन्होंने बेसिकली पूरा सोल्यूशन, और इनका जो सोल्यूशन है वो स्टेट फंडिंग ऑफ इलेक्शंस के ऊपर आधारित है, स्टेट फंडिंग के ऊपर आधारित है। तो मेन है कि वो स्टेट फंडिंग कैसे होगी, उसका क्या बेनिफिट है। क्लियर। वो यहाँ पे बहुत अच्छी तरह से इन दो पैराग्राफ के अंदर जो वो समझाया गया है, तो आप इसको ज़रूर एक बार जो वो पढ़िए, रीड करिए। ये स्टेट फंडिंग ऑफ इलेक्शन जो वो काफ़ी समय से डिमांड उठ रही है। बहुत सारे जो दुनिया के देश हैं, क्लियर, अप्रॉक्सीमेटली 71 कंट्रीज़ के अंदर जो हम लोगों को देखने को मिलता है कि जैसे एक प्रॉपर फंड बनता है, उसमें सरकार भी पैसा डालती है, बिजनेसमैन भी पैसा डालते हैं, और उस फंड में से जो है वो अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ को जो है वो पैसा डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। अब सवाल आता है कि पैसा कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा, तो एक सोल्यूशन इन्होंने दिया है कि जिस पॉलिटिकल पार्टी को लास्ट इलेक्शन में जितने वोट पड़े उन वोट्स के हिसाब से जब उसको पैसा दे दो, ताकि उनके पास भी ठीक ठाक पैसा रहे जितना उनका इस स्पेसिफिक टाइम पे जो वो इलेक्टोरल स्ट्रेंथ है उसके आधार के ऊपर, और किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम, किसी भी तरह की कोई परेशानी उनको देखने को ना मिले। तो ऑटोमेटिकली जो बड़ी पार्टी है उसको ज़्यादा मिल जाएंगे, जो छोटी पार्टी है उसको उसी के हिसाब से कम पैसा मिलेगा। तो ये एक स्टेट फंडिंग और उससे रिलेटेड एक सोल्यूशन जो है वो बहुत अच्छी तरह से इसको कवर किया गया है। तो डेफिनेटली ये सेकंड आर्टिकल है, ईवीएम के बाद दूसरा आर्टिकल है जिसको मैं सजेशन दूंगा आपको कि इसको तो आप लोगों ने पढ़ना ही पढ़ना है, बाकी आपकी मर्जी है, अपने पढ़ना है तो पढ़ लेना। Clear. Next is Iran Israel war keeps world in suspense. तो देखिए सेम वही न्यूज़ है, इसमें बहुत ज़्यादा कोई नई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको देखने को नहीं मिलेगी। बस इन जनरल जो दोनों के बीच के जो रिलेशन उनको थोड़ा सा इन डेप्थ बताया गया है कि पूरा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की किस तरह से डमेस्कस के अंदर जो है वो इसराइल के द्वारा अटैक किया गया, उसके बाद ईरान ने जो है उसको रिटेलिएशन दिया। क्लियर। तो ये पूरे का पूरा जो जानकारी है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो बेसिकली जो इशू है उसको थोड़ा और ज़्यादा कॉम्प्रहेंसिवली जो इस आर्टिकल के अंदर ओपन किया गया है। नेक्स्ट आर्टिकल जो है ये बेसिकली एन ऑल्टरनेटिव पाथ। तो यहाँ पे देखिए दो चीज़ें आप लोगों को समझ आ जाएंगी। वैसे ये थोड़ा सा वर्ल्ड बैंक की प्रमोशन हो रही है, लेकिन मेन जो है वो हमारे देश के लिए जो इंपॉर्टेंट और रेलेवेंट है वो क्या है कि यहाँ पे हमें कुछ डाटा देखने को मिलेगा कि किस तरह से इंडिया जो वो क्लीन एनर्जी के ऊपर स्पेसिफिक टाइम पे काम कर रही है। क्लियर। तो जितनी भी हमारी टोटल एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है उसमें फोर्टी टू परसेंट जो वो क्लीन एनर्जी से रिन्यूएबल रिसोर्सेज से आ रहा है, और उसके साथ साथ जो है India is the fourth largest renewable market and home to three percent of the global solar manufacturer capabilities. तो ये जो डाटा है ये कहीं ना कहीं जो वो हम लोगों के लिए रेलेवेंट रहता है, इंपॉर्टेंट रहता है। क्लियर। और यहाँ पे वर्ल्ड बैंक जो वो कितना ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है वो ठीक है। उसके साथ साथ डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की जा रही है कि किस तरह से वुमेन को जो है वो डायरेक्टली सरकार के द्वारा जो है वो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी पैसा जो है वो पहुँचाया जा रहा है। Clear. National rural livelihood mission की बात की जा रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात की जा रही है, डिजिटल डेवलपमेंट की बात की जा रही है। तो एक बेसिक जो इंडिया का एक पॉजिटिव ट्रेजेक्ट्री आपको देखने को मिल रही है specifically in clean energy and digital solutions, वो इस आर्टिकल के अंदर जो है आपको कवर होता हुआ देखने को मिलेगा। तो ये आर्टिकल भी अच्छा है, अगर आप चाहो तो इसको भी एक बार पढ़ सकते हो। वैसे देखिए नॉर्मली सारे आर्टिकल जो शेयर किए जाते हैं वो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट ही रहते हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको कुछ चूज़ करना है, क्योंकि अगर आप बिल्कुल शुरुआती दौर में हो प्रिपरेशन के, तो आपको थोड़ा चूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि सारे आर्टिकल पढ़ने में आपका टाइम बहुत ज़्यादा चला जाएगा। तो वहाँ पे जो दो तीन आर्टिकल्स मैंने कहे इनको अच्छी तरह से पढ़ लेना। इवन दो बाकी लोग जिन्होंने ऑलरेडी प्रिपरेशन कर ली हुई है वो तो इन आर्टिकल्स को होपफुली इनको पढ़ने में ज़्यादा आप लोगों को समय जो है वो नहीं लगेगा। अब सवाल यहाँ पे आता है कि ये जो न्यूज़पेपर का सेशन चल रहा है इसका हम लोग करें क्या, कि सिर्फ सुन लें। देखिए आप लोगों को करंट अफेयर आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है। तो जब आप लोग करंट अफेयर की इन जनरल बात कर रहे हो तो करंट अफेयर जो है वो आजकल बहुत सारे सोर्सेज बने हुए हैं, ठीक है जी। जाइए नेट पे कोई भी सोर्स जो है वो पिक कर लीजिए। प्रीलिम्स के लिए डिफरेंट सोर्स आता है, मेंस के लिए डिफरेंट सोर्स आता है। तो अगर आप लोग उनको पढ़ लोगे तब भी पेपर में एग्जाम जो है वो वहीं से क्लियर हो सकता है। न्यूज़पेपर में क्या रहता है, न्यूज़पेपर बेसिकली मैं चाहता हूँ कि आप लोगों की जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है वो डेवलप हो। और देखिए यहाँ से ठीक है जी पेपर का काम हो जाएगा, लेकिन अगर अंडरस्टैंडिंग जो आपको कहीं ना कहीं कंसेप्चुअल बिल्डिंग में और उसके साथ साथ रियलिटी में पूरे इश्यूज़ को अंडरस्टैंड करने में मदद करती है, तो इसके लिए न्यूज़पेपर रीडिंग जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके साथ साथ आपकी जो रीडिंग स्पीड है वो इंप्रूव होगी, आपका जो राइटिंग कैपेबिलिटी है उनमें आप लोगों को जो है वो इजाफा देखने को मिलेगा। क्लियर? तो कैसे पूरा स्ट्रक्चर हम लोग डिज़ाइन करते हैं अपने मेंस के आंसर के अंदर, उसके अंदर जब आपको इजाफा देखने को मिलेगा। क्योंकि देखिए हर जगह जो है वो कोई ना कोई बिल्डअप किया होता है, जैसे इसने बिल्डअप किया है अपना अपनी रिसेंट विजिट के ऊपर। क्लियर? हर एक का कई कंसेप्ट से बिल्डअप होगा, कई हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से बिल्डअप होगा। तो नॉर्मली जब भी हम लोग किसी क्वेश्चन की इंट्रोडक्शन लिखते हैं तो यहीं से इंट्रोडक्शन रहती है, या तो करंट ओरिएंटेड होती है या कंसेप्चुअल होती है, क्लियर, या हिस्टोरिकल होती है। क्लियर? इसके साथ साथ एंड में आते आते जो है वो आप लोगों को सोल्यूशन देखने को मिलेगा, यानी कि जहाँ से आपको पता चलेगा कि कंक्लूजन जो है वो आप लोग किस तरह से कर सकते हो। तो बेसिकली न्यूज़पेपर रीडिंग जो है वो आप चाहे एक घंटा ही पढ़िए, ठीक है, 45 मिनट्स ही पढ़िए, लेकिन रोज़ पढ़िए। क्लियर? चाहे एक ही आर्टिकल पढ़ो, दो ही पढ़ो, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ सकते हो अगर शुरुआती दौर में हो तो दैट्स दैट्स परफेक्टली फाइन, क्योंकि न्यूज़पेपर को समझने में थोड़ा सा जो आप लोगों को समय लगेगा। और न्यूज़पेपर में बहुत बार ऐसी चीज़ें रहती हैं जो नॉर्मल बुक्स के अंदर नहीं होती। जैसे अभी मैंने ईवीएम के बारे में भी आपको बताया, अब देखिए अब आ गया एक बार तो सब लोग जो इस डाटा को पिक कर लेंगे। तो न्यूज़पेपर में काफ़ी चीज़ें जो आप लोगों को नहीं देखने को मिलती हैं, करंट अंडरस्टैंडिंग है, करंट डेवलपमेंट है, तो आप लोग जो इसको इसलिए जो अखबार को ज़रूर आप एक बार जो वो रीड करा करिए। तो इसी के साथ आज का जो सेशन है इसको मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ। कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।